शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें आज बंगाली खुब बड़ा जोर मार गया जतिंदा ने वो आत्पाउं चलाए एक अवल्दार अभी तक अपना समान पकले बैठा है के अवार्ण क्वुब भालोग में जहाए यहाए एक बुन्ध बी अंदर नहीं जाने को दिए तेर को भूराता न ही तक तरह साथ चलेगा अगी तक तरह साथ चलेगा अद्ट कर रात से पानी भी नहीं दिया अबे सुन्राए कोई, पानी लाओ! अबे पानी तो देदो अरा मियो पानी लाओ! अबे भगत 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 यह क्या पागल बने यार क्या सुन रहो मैं तू भीके और समझा नहीं सकता इसको तू भी सा ते रहे इसका भूका रह रहे तू क्यों क्या हसिल हो जाएगा तेरे भूका रहने से झालब, झालब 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 तुछाजियर गॉटें है। लगंफीरेन प्राजियरेन मुझेर लॉए है। तुम जिलosen ते… बόल सजिता लॉए है। अरू है। समयाओा। दुरह। इंकलाद! उबताद! इंकलाद? और अद harmadhaще! विवार्ग व पाराट इंस सुराम मेराश हुआँ मुने विलन के भूराका, नियुट। हाँ! इसे भी उनके साथ खड़ा कर दो बड़ दूशे कुट्रेया, अवर ही है, thank you अवालालाला, तू कैसे आगया? तुम सब के बिना दिल नहीं लगता है अवारा दिल नहीं लगता है Your Honor, is this a murder trial or a celebration? अवे जशन है वकील सहाब, इंकलाब का जशन इंकलाब, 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 what the hell is your इंकलाब? बार बार इंकलाब का नारा लगाते हो, इसका मतलब ही समझते हो आप? इंकलाब एक लड़ाई है, जुल्म और नाइनसाफी के खिलाफ इंकलाब एक हथियार है, आदमी पर आदमी का शोशन रोकने के लिए इंकलाब एक एलान है, पेश के नाजवानों को एक चुट करने के लिए इंकलाब एक चेतावनी है, इस बरबर सरकार को उश्यार करने के लिए इंकलाब एक बुकार है, सोई हुए आवाम को उठाने के लिए इनकिलाब एक आवाज है, तब है वेज अमीर को जगाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मतलब समझाने के लिए समझी गए हैं तो आप भी आजाएं हमारा साथ नेवाने के लिए ओडर ओडर प्लीज यॉर अनर, प्रोसीक्यूशन लाहूर कॉंस्पिरेसी केस का वाइडा माफगवाब पेश करना चाहता है आप नियसर नियसर ओडर ओडर परमिशन ग्रांटिद ठांक यॉ यॉर अनर, मिस्टर फरिंद्रनाथ घोष को पेश किया जाए था तो मिस्टर घोष, इन लोगों ने गेर कानुई तोर पर बम बनाने की फैक्टरी लगई थी ओए, आख तो मिला धरतर राश्टर की आउलाद नहीं दुलन की तरह शर्माता है क्या रहे विलायत भी ले जा रहे हैं क्या तुझे गदार कुटे और और प्लीज तो आपने बम बनाने में इनकी मदद की थी यॉर ओनर हमारे पादिंग का लिखा हुआ बयाने जो अदलत में पेश कर दिया गया है इन साब के गवाई कोई माइने नहीं रखती ना ये हमारे साथ हैं ना ये बम बनाना जानतें अगर तुम्हें बम बनाने को नहीं पाता है तो बताओ बम बनाने में किन किन चीजों का इस्तिमाल होता है हाँ ये अरवन का मुश्किल काम है अभी बोलता है बहुम बनाना में में नौटा जिनिश्का दोर कर पड़ता है गडर। बोलो जे जैए wanna सुल्फुरीग wichtiger बैस और कुछ भूल तो नहीं रहे DRादा मं और कुछ नहीं भूल रहे है फोलो!! त्यफीट तुटो जीदील दमगरा रहे है एक खोलो ओई लाल मने रेड पेपर वो मा के कैप के बास थे और रोन पीजिस वो मा के क्लिप के बास थे आर किच्छी वाकी ने की जो दिंदा ठीक बोली नी? Yes, you are absolutely correct. I'm proud of you, phony. पूछी आर मिलका सबूत. पूछी और क्या पूछना है? पूछी आर बहुत पूछना पूछना. जर उनर, हमें और कुछ नहीं पूछना, बॉम बनाने के बारे में जो कुछ हमने इतनी मुश्किल से सीखा था, कलगबार के जरीया हमारे देश का बच्चा-बच्चा सीख लेगा, तांकियो मिस्टर खान, इंकलाव से जामाग, लड़कों ने कमाल कर दिया, अब तो देश क हर बच्चा अपने घर में बम बनाएगा, बंडी जी, पहले तो भगत और सुकदेव और साथियों का लगलग जेलों में रखा गया था ना, अब तो सुनाए कि सभी को एक ही जेल में ले आए है, अंग्रेजों का बुरा वकत आ गया है रे, भैस पांदी में गई रे, अओ मजंड़ा रहा है यह चलो चल के रोटी खालो चलो यार रोटी खालो नुस पग्टया संब आ तो से शम्जारेका एए पाजी जायओ यार रोटी खाल नहीं जाओ यार रोटी खालो ने बहुलने में खौँएंगा सुभी नहीं भाएंगा, सब सात हैं हार देखो, इतना असान नहीं है एक बार अगर कूट पड़े तो आखिर तक चलना पड़ेगा रुखने का मतलब है हार और किसी एक ने भी कोई नहीं रुखेगा भगत हम सब आखिर तक चलेंगे हम तुटेंगे नहीं भगत हम में से कोई भी कमजोर नहीं पड़ेगा भगत सब आखिर तक लगे रोज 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 मरना पड़ेगा किस्तों में मौत आएगी इंकलाब! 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 But it's the third time the Tribune has reported it, sir. It's right there! 26 days without food! It's just a publicity stunt, Herbert! इंकलाब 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 भगत सिंग की भूखरताल से सरकार को खत्रा होगा लेकिन वाइसरोई ने उसकी जैतामी को खारच कर तिया बगत सिंग हैंदी नोगन कार्स इट एट रून नॉट गट में जेलर अट लहोर वह प्त, प्र भीजोग भीज़ वार्सेम जेल 25 Aoसे प्रभाइसından हम्हम हो ति. समौис आज बंगाली खुब बड़ा जोर मार गया जतिन दाने वह आत्पाउं चलाए एक अवल्दार अभी तक अपना समान पकले बेटा है कर दारुन कूप बालो बलोड चे ऐक भुण भी अंदर नहीं जाने को दिया देरको बोलाता ना किर अखेर तक तरे साथ के अखेर तक तरे साथ चलेगा अघ्या जुटी है कामीनों ने कल रात से पानी भी नहीं दिया अबे सुन रहा है कोई पानी लो ओए पानी तो दे दो हरामियों पाली लो ये किशोरी भी तो पागल है कल रात पूर ये एक मुठी लाल मिर्च भाग गया ताकि वो लोग गले में ट्यूब में डाल सकें इस आले ट्यूब ही डाल पाएंगे तो खाना कहां से खिलाएंगे सारा गला जल गया है पाली लाओ वह आगया वह पानी आगया है हरो अब जोदे बस्टर्ड्स सले इंसान की पैदाईश हो या जानवर की कमीनापन देख भगत पानी की जगह दूद रखा है सालो ने देख फिलाएंगे सालो ने सरी इंसान की जगह पानी झाल झाल जहां एक तरफ हिंदोस्तान क्रांतिकारियों की भूखरताल में शामिल हो रहा था, वहां दूसरी तरफ वाइसरोई की शांदार दावतें जारी थी, लेकिन... I say, what is going on outside? There seems to be some sort of a strike today. I saw that too. Who is this Baghat Singh that everyone's suddenly talking about? I wouldn't bother too much about that, madam. He's one of those, um, revolutionaries who's gone on a hunger strike as a stunt. But why all the fuss about that? Mr. Gandhi goes on a fast every week, I believe. I just love Mr. Gandhi. Truth for non-violence, that's my kind of enemy. But will somebody please tell me why everyone is so agitated about this Baghat Singh? Baghat Singh and his friends have not eaten for the past 55 days, madam. 55 days? My word! That's impossible. The man is looking out for some sympathy. How can a man not eat for 55 days? He has not, madam. Even my family members are fasting for him for the past few days. Care for some fish? Oh no, goodness no. Excuse me. And the night of Baghat Singh has been put in the village of Baghat Singh. And the night of Baghat Singh has been put in the village of Baghat Singh. King fellow. Mr. Gandhi's been the sole representative of the people. And he's been willing to talk to us. But if this, this Baghat Singh wave continues, Gandhi may not be left with any people to represent. What do you mean? At this point, sir, Baghat Singh's popularity rivals that of Mr. Gandhi. Who says? My sources. Ha! Your sources! Within the Congress party. What are their demands? What are their demands? I'm gonna die. I'm alive! My goodness, I'm gone! Jatindas! Jatindas! 63 days since I never eaten. I'm not taking away. If I don't take this corporate, I can't help it. Oh, I can't help it. How can I help it? जादिन्दा दादा दादा भगात हो क्या हम जीत कहें मेरे भाई सरकार ने आमारी मांगे मान लिये दबा ले ले बोला था ना भगात आखिर तक साथ चलूगा आज भी एक बुन अंदर ने जाने को दिया आखिर तक साथ चलूगा आखिर तक इस बच्चे की मिरतूपर मुझे भी खेद है लेकिन तकलीफ के साथ कहना पड़ता है कि यदि जनता इनके रास्ते पर चड़ने लग गई तो इसे हमारे समाज की रचना नहीं हो सकती सिर्फ विनाश ही होगा विनाश हमारा मकसद नहीं है हमारा मकसद है जालिम विदेशी लुटेरों से हिंदुस्तान की आजादी ये संगर्ष खून मांगता है और हम तयार है अहिंसा और प्यार यही दो तरीके हैं आजादी पाने के और मुझे पूरा विश्वास है कि इस तरह हम दुश्मन का भी दिल जीत पाएंगे इतने सालों से इस अहिंसा और प्यार के तरीकों से हम कितने जैनरल डायरों और कितने लौड अर्विनों के दिल जीत पाएंगे हम अंग्रेश सरकार से बाचीत करने के लिए तैयार हैं कमजोर और ताकतवर के पीछ कोई बाचीत, कोई समझोता नहीं हो सकता अंग्रेश पहले हमारे घर से बाहर निकले, फिर हम इजबाद करेंगे हमने डुमेनियन स्टेटस की मान की है, और वो हम लेकर रहेंगे टोटल इंडिबेंडेंडेंस, पूर्ण सुराज बस, ये हमारा हक है और हम इसे चीन के लेंगे इंकलार इंकलार बापू मैं भगत सिंग के विचारों की सराहना तुमने क्यों की जबाहर? और वो भी कांग्रेश बॉलेटन में? मैं चाहता था कि उस पर डिबेट हो, चर्चा हो चर्चा? तुम जानते हो उनके तरीके कांग्रेश के मूल सिध्धानतों के विरुद्धें भूल हो गई किन्तु आपके सामने एक बात जरूर लाना चाहूंगा हमारे पार्टी के नौजवान भगत सिंग की भाषा बोलने लगे हैं हमने डुमीनिन स्टिटस की मांग की थी बापू अभी तक वाइसराय के जवाब का हमें इंतिजार है और वहां हमारे नौजवानों में भगत सिंग के पूर्ण स्वराज के नारे गुँझ रहे हैं पूर्ण स्वराज? टोटल इंडिपेंडेंडेंज पूर्ण स्वराज अंग्रेजी हुकूमत ये बात अच्छी तरह जान ले पूर्ण स्वराज की मांग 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 पूर्ण स्वरा अंग्रेजी हुकूमत को अब बात साफ नजर नजर आने लगी अदालत के जरिये भगत सिंग का प्रचार देश भर में जाकर दिला रहा था You have to stop him Herbert, for God's sake, I have to follow the law You are the law If you declare an emergency, you can change the law With an ordinance तो आइसराय के नए कानून के मुताबिक अभियुक्त के गैरहाजरी में भी उन पर मुकदमा चल सकता है बिल्कुल, इस तरह जो फैसला उनोंने कर रखा है, उस पर अमल भी कर लेंगे और इस फैसली के खिलाफ, कोई अपील भी नहीं हो सकती इस ordinance में तो कोई गुजाश नहीं तो अब अंग्रीश सरकार दिन धाड़े कतल करेगी भगत ने यही तो कहा था पंडिजी किस मुकदमे के जर्ये वो सरकार का परदाफाश कर देगा उसे नंगा करके उसकी असलियत जनता के सामने ले आएगा और ऐसा उसने कर दिखाया इसलिये तो उसी की जान के पिछे पड़े हैं हम भगत को नहीं खो सकते हम भगत को नहीं खोएंगे हम उसे बाहर ले आएंगे भगवती बिरभद्र जी पंडिजी भगत को खबर करो वो तैयार रहे हम उसे अदालत जाती समय छोड़ा लेंगे उसे जो करना था उसने कर दिया नहीं सिना अभी बहुत कुछ करना बाकी है जो मैं करना चाहता हूं उसका हजारवा हिस्सा भी नहीं कर पाया हूं पंडिजी को संदेश भिजवा दो कि जंग अभी जा रही है और मैं मैदान छोड़कर नहीं आ सकता इसका अंजाम जानते हो भगत फांसी मर के क्या असल करोगे जानते हो मेरी दिली खायश क्या है मैं चाहता हूं कि मैं हस्ते हुए फांसी पर चड़िया हूं ताके मेरी मौत देश के नौजवानों के लिए एक मिसाल बन सके और वो सब भी बिना डरे जंगे आजादी में कूट पड़े अगर ऐसा हुआ ना दोस्त तो उस आजाद भारत का सपना जो हमने देखाए जरूर पूरा होगा जहां कोई किसी का गुलाम नहीं होगा हवा पानी फसलें सब पर सब का बराबर का रहा कोगा जात बात को लेकर Ikkan हिंदु भाई मुसलमान भाई मंदिर मजित के लाम पर एक दूसे का गला नहीं काटेंगे हर मजब हर धरम हर जात के लोग एक ही आस्मान के नीचे सुरक्ष झाल